Everyone very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। अभी सुबह के नौ बजने वाले हैं। अभी मैं सासू माँ को नहलाऊंगी तो उनको मैंने बाथरूम में कुर्सी पर बिठा दिया है, वो अभी ब्रश कर रही हैं। तो मैंने सोचा खाली खड़ी होके क्या करूँगी, क्यों ना मैं तब तक रसोई को पोंछ देती हूँ, फिर उनको नहला के उनके कपड़े वगैरह धोऊंगी, बाद में खुद नहाऊंगी, तब मैं खाना बनाने की तैयारी करूँगी। तो सोचा कि चलो ये काम तो करना ही है, इसे मैं पहले करूँ या बाद में करूँ। अब खाली खड़े होने से अच्छा ये है कि रसोई को पोंछ देती हूँ, तो ये वाला काम मेरा कंप्लीट हो जाएगा। और वैसे भी खाली खड़े होके मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो वहाँ पे सासू माँ तब तक ब्रश कर रही है, मैंने रसोई को पोंछ दिया है और अभी उनके कपड़े मैंने ले लिए हैं, तो इनको अभी नहला देती हूँ। क्योंकि क्या होता है ना कि इनको ब्रश करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बड़ी बुज़ुर्ग है, धीरे धीरे अपने काम करती है, तब तक मैं अपने छोटे मोटे काम निपटा लेती हूँ, ये बैठ के ब्रश कर लेती है। तो ये देखिए अभी सुबह के जो है नौ बज चुके हैं, पाँच मिनट आगे है मेरा ये अलार्म, इस टाइम पे पूरे नौ बजे हुए हैं। तो सासू माँ को नहला देती हूँ, फिर मैं इनके कपड़े वगैरह धो के खुद नहा लूँगी। और देखिए ये मेरी एक ड्यूटी है जो कि इनको नहलाना धुलाना। बाकी ये है कि अब तो ये घूमने फिरने लग गई है, पहले की तरह तो इतने ज़्यादा काम नहीं होते हैं, लेकिन जिस टाइम पे ये एकदम से बीमार पड़ी थी, बिस्तर इन्होंने पकड़ लिया था, तब तो मालिश वगैरह करना काफ़ी सारे काम होते थे। लेकिन अब तो ये होता है कि मैं इनको नहला देती हूँ और तेल वगैरह जैसे कंघी वगैरह सब कुछ मैंने बाथरूम में ही रखा हुआ है। ठंड का मौसम है ना, बाहर अगर मैं सारी चीज़ें लेकर आती हूँ तो इनको फिर ठंड लगती है, तो मैं बाथरूम में ही रख लेती हूँ, वहीं पर कपड़े वगैरह पहना के और फिर वहीं पे तेल लगा के कंघी वगैरह कर देती हूँ। तो इनके सारे काम एक साथ ही कंप्लीट हो जाते हैं। और अभी सासू माँ तो कुछ देर के लिए अपना धूप में बैठ जाएगी, इनकी कुर्सी वगैरह मैंने बालकनी में डाल दी है। बाथरूम को भी मैंने क्लीन कर दिया है, क्योंकि बाथरूम वगैरह साफ़ हो जाते हैं तो काम साथ के साथ कंप्लीट हो जाता है। और अभी इनके कपड़े हैं, इनको ले जाके और बालकनी में ही हाथ से धो के सुखा दूँगी। और फिर कपड़े सुखाने के बाद फिर मैं अपना नहा धो के रसोई में जाऊंगी, खाना वगैरह बनाने की तैयारी करूँगी।
और ये अभी सुबह सुबह सिलेंडर भरवा के लाए हैं क्योंकि आज हमारा सिलेंडर बिल्कुल सुबह सुबह ही खाली हो गया था। लेकिन आजकल ये सुख है, ये नहीं होता है कि दस ग्यारह बजे जाओ तब सिलेंडर मिलेगा, नहीं, सुबह सुबह अगर आठ बजे भी चले जाते हैं ना तो सिलेंडर मिल जाता है। तो ये अभी सिलेंडर भरवा के लाए हैं और सिलेंडर के नीचे पायदान रख के तब इसको अंदर लेके आए हैं, क्योंकि एक तो इस पे जो ना जंग लगा होता है, अगर ऐसे ही उठा के लाते हैं तो कपड़ों पे कहीं ना कहीं टच हो जाता है और वैसे ही इतना भारी होता है उठता नहीं है। लेकिन जब पायदान पे रख के इसको खींचते हैं ना तो एक तो फ़र्श पे कोई स्क्रैच वगैरह नहीं आती है, नहीं तो फ़र्श पे काफ़ी सारी स्क्रैच आ सकती हैं अगर पायदान ना रखे तो। तो इन्होंने सिलेंडर सेट कर दिया है। और अभी मैं भी नहा धो के रसोई में आ गई हूँ। तो सबसे पहले तो अपने लिए एक कप चाय बना लेती हूँ। वैसे सच बताऊँ, ये नहा धो के और रसोई में आती हूँ ना, फिर दोबारा से ये जो मैं इस टाइम पे चाय बना के पीती हूँ, ये मेरी बहुत ख़राब आदत हो गई है। इस तरह से दोबारा चाय वैसे पीनी नहीं चाहिए, लेकिन क्या करूँ, आदत हो गई है, चाय पीने का मन करता है। कई बार सोचती हूँ कि मैं अब से दोबारा चाय नहीं पीऊँगी, लेकिन पता नहीं क्यों ऐसी तलब लगती है ना कि दोबारा चाय पीने का ऑटोमेटिक मन करता है। विशाल के पापा जी इस तरह से दोबारा चाय कभी भी नहीं पीते हैं, लेकिन मेरी आदत ख़राब हो चुकी है। चाय बनने के लिए रख दी है, तब तक ये जो बर्तन हैं इनको सेट कर देती हूँ, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा है और समय कम है, तो जल्दी जल्दी से हाथ चलाऊँगी तो काम फटाफट कंप्लीट हो जाएगा, सब्ज़ी वगैरह बनाने की तैयारी करूँगी। तो इसी वजह से इधर चाय बनने के लिए रखी है और मैं ये बर्तन सेट कर देती हूँ। काम भी हो जाएगा, इधर चाय भी बन जाएगी, क्योंकि चाय के पास खड़े होने से कोई ऐसा तो होता नहीं है कि चाय जल्दी से बन जाएगी, वो तो अपने टाइम पे ही बनेगी। तो चाय मेरी बन चुकी है, इसको मैं अभी जो है ना छान के और एक तरफ रख दूँगी, क्योंकि अभी तो मुझे सासू माँ को पपीता भी काट के देना है। और ज़्यादा गर्म चाय मैं कभी भी पीती नहीं हूँ, थोड़ी सी ठंडी करके पीती हूँ, इसलिए मैंने ना गरम गरम ही इसको छान दिया है कि अपने आप ही रखी रखी ठंडी हो जाएगी। तब तक मैं सासू माँ को पपीता काट के दे देती हूँ, क्योंकि वो बाहर धूप में बैठी हुई है, तो उसको पपीता दे दूँगी और फिर मैं अपनी चाय पी के और फिर अपना सब्ज़ी वगैरह बनाने की तैयारी कर लूँगी। आज सुबह के खाने में बनाऊँगी आलू, गाजर और मटर की सब्ज़ी। तो गाजर तो मैंने जब रसोई साफ़ करने आई थी ना, उसी टाइम पे छील के और धो के सामने जो बाल्टी पे टोकरी रखी हुई ना, इसमें रख दी थी कि इनका पानी वगैरह सूख जाएगा। बाकी आलू वगैरह अभी नहीं छीले हैं, उनको मैं बाद में छील लूँगी। तो पहले तो सासू माँ को पपीता दे देती हूँ और फिर मैं अपनी चाय वगैरह पी के सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर लूँगी।
तो अभी सब्ज़ी काट लेती हूँ। आलू वगैरह भी मैंने छील लिए थे, धो धा के सारी चीज़ें तैयार कर ली हैं। और अब मैं एक ही बर्तन में आलू, गाजर, टमाटर, हरी मिर्च सब चीज़ें एक जगह ही काट के तैयार कर लूँगी, क्योंकि अलग अलग बर्तन में काट के रखूँगी, काफ़ी सारे बर्तन इकट्ठे हो जाएँगे। काम को जितना फैलाओ उतना फैल जाता है, जितना समेट के रखो उतना काम जल्दी से कंप्लीट हो जाता है। बाकी सब्ज़ी के स्वाद में कोई अंतर नहीं आता, अगर हम अलग अलग भी काट के रख लेते हैं ना, फिर भी वो उसी कुकर में एक साथ ही मिक्स होनी है। तो मैं तो इस तरह से जो सब्ज़ी बनानी होती है ना, तो ज़्यादा बर्तन इकट्ठे नहीं करती हूँ, जूठे नहीं करती हूँ। एक ही बर्तन में अब जैसे मटर थी उनको मैंने धो के और इसी बर्तन में पहले नीचे डाल दिया था और फिर सारी चीज़ें इकट्ठी एक जगह ही काट ली थी। और ये देखिए सब्जी वगैरह सब बन के तैयार हो गई हैं। सासू माँ की थाली मैंने तैयार कर दी है, क्योंकि विशाल के पापा जी अभी वहाँ मेरे जेठ जी के फ्लैट पर गए हुए हैं, वो आएंगे यहाँ तक, तब तक तो रोटी बिल्कुल ही ठंडी हो जाएंगी। तो मैंने सासू माँ की थाली पहले से ही तैयार करके रख ली है कि पहले वाली दो रोटी तो मैं गाय माता के लिए डेली बनाती हूँ, तो वो गाय माता की रोटी बनाऊँगी और फिर सासू माँ को खाना खाने के लिए दे दूँगी। बाकी विशाल आज कॉलेज में गया हुआ है तो उसकी रोटी मैं बना के रख दूँगी। बोल के गया था कि मम्मी मैं ठंडी रोटी खा लूँगा, मेरी रोटी बना के रख देना, कोई दिक्कत नहीं है। और अनु जब अपने रूम में है तो फिर उसको खाने के लिए दे दूँगी। तब तक मैंने विशाल के पापा जी को भी फ़ोन किया हुआ है, वो भी आ जाएंगे तो फिर सबका खाना पीना हो जाएगा। तो आप सब भी आ जाइए। सुबह के खाने में बहुत ही स्वादिष्ट आलू गाजर मटर की सब्ज़ी बनाई है, गर्मा गर्म रोटी मैंने बना दी है। आज लस्सी नहीं है, दही है और मक्खन है, तो गर्मा गर्म खाना खा लीजिए। वैसे अब जैसे ठंड कम हो गई है ना, तो गाजर में वो स्वाद अब बचा नहीं है। जैसे काफ़ी ठंड पड़ती है ना, जब गाजर अच्छी लगती है, कच्ची खाओ या सब्जी बना के खाओ। तो आज जैसे मैंने सब्जी बनाई है काफ़ी स्वादिष्ट है, लेकिन जो सर्दियों में एक अलग स्वाद होता है ना, वो नहीं आया है। अब धीरे धीरे करके ये भी ख़त्म ही हो जाएंगी, क्योंकि कुछ दिन और आएंगी फिर और ज़्यादा गर्मी होने लग जाएगी, तो फिर गाजर मिलेंगी भी नहीं। तो आइए और सुबह का खाना हमारे साथ खा लीजिए। और ये अभी दोपहर बारह बजे का टाइम है। रसोई में बर्तन वगैरह मैंने सब साफ़ कर दिए थे, रसोई को भी साफ़ कर दिया था। फिर रसोई में तो मैं डेली खाना वाना बनाने के बाद पोछा लगाती ही हूँ। और यहाँ सामने का जो हॉल है ना, यहाँ भी मुझे काफ़ी धब्बे से लग रहे थे, तो सोचा कि चलो एक बार मैं यहाँ की भी साफ़ सफाई कर देती हूँ, क्योंकि अब जैसे सारा काम कंप्लीट हो गया है, यहाँ का पोछा एक बार फिर से लग जाएगा। और ये घर का लगा लो कि मेन एरिया है, मतलब जैसे ही घर में घुसते हैं ना तो रसोई की तरफ अगर मुंह करके देखें तो यहाँ पर जो धब्बे होते हैं ना वो काफ़ी गंदे लगते हैं। तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो यहाँ का पोछा मैं एक बार दोबारा से लगा देती हूँ।
वैसे जब सर्दियाँ थी ना तो सारे पर्दे एकदम से लगा के रखते थे, ठंड की वजह से लकड़ी वाले दरवाजे बंद रहते थे, तो अगर मान लिया अंदर रोशनी की ज़रूरत पड़ती थी ना तो लाइट जलानी पड़ती थी, और लाइट की रोशनी में अगर फ़र्श पे कुछ धब्बे भी हो ना तो वो ऐसे नहीं दिखते हैं जितना कि जब अंदर डायरेक्ट धूप आती है और जो एक नेचुरल रोशनी होती है उसमें जो दिखता है ना वो वैसे नज़र नहीं आता है। तो ये काफ़ी धब्बे से मुझे यहाँ पर लग रहे थे, तो अभी यहाँ पर मैं दोबारा से पोछा लगा देती हूँ। वैसे अभी चार पाँच दिन तो काम वाली और आएगी क्योंकि उसका महीना पूरा नहीं हुआ है। जैसा भी करके जाती है कर जाती है, मैं उसको बार बार नहीं बोलती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है किसी को बार बार बोलना, इससे अच्छा तो खुद ही कर देती हूँ दोबारा से मैं यहाँ से। तो ये वाली सफाई निपटा देती हूँ। तो फ्रेंड्स सुबह का सारा काम कंप्लीट हो गया है। आप सबसे एक छोटी सी मुलाकात भी हो गई है, ढेर सारी आप सबके साथ बातें भी हो गई हैं। आप सब कैसे हो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। हम सब बिल्कुल अच्छे हैं। और फ्रेंड्स आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे। बाय बाय। खुश रहिए और आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।